इंडिया में अपने लग्जरी कार्स के लिए फेमस जर्मन कंपनी ऑडी ने इंडियन इलेक्ट्रिक कार्स के मार्केट में अपनी पहली electric car Audi e-tron launch कर चुकी है। कंपनी ने इस कार के थ्री वेरिएंट लॉन्च किए हैं। इसमें इसके पहले वेरिएंट Audi e-tron 50 की स्टार्टिंग प्राइस 99.99 लाख है। Second variant Audi e-tron 55 की स्टार्टिंग प्राइस 1.16 करोड़ है and third variant Audi e-tron Sportback 55 की स्टार्टिंग प्राइस 1.18 करोड़ रखी है। कंपनी की तरफ से इन इलेक्ट्रिक कार पर दो साल की स्टैंडर्ड वारंटी और आठ साल या 1.16 लाख किलोमीटर की हाई वोल्टेज बैटरी पर वारंटी दे रही है, जिसको दो या तीन साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। इस कार की बैटरी की बात की जाए तो कंपनी ने इसमें दो बैटरी ऑप्शन दिए हैं, जिसमें पहला 71 किलोवाट की बैटरी और दूसरा 95 किलोवाट की बैटरी है। इन कार्स को लेकर कंपनी का दावा है कि 71 किलोवाट बैटरी पैक वाली सिंगल चार्ज पर 264 से 379 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है, लेकिन 95 किलोवाट वाली बैटरी 359 से लेकर 484 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है। इंडिया में लॉन्च होने के बाद इसका सीधा कंपटीशन हुंडई की लग्जरी इलेक्ट्रिक कार कोना से होगा, क्योंकि यह दोनों 400 किलोमीटर से ज़्यादा ड्राइविंग रेंज देने का दावा करती है। कोना हुंडई कंपनी की सबसे प्रीमियम इलेक्ट्रिक कार है, जिसको कंपनी ने दो बैटरी पैक के साथ लॉन्च किया है। इसमें पहला 100 किलोवाट और दूसरा 150 किलोवाट इलेक्ट्रिक मोटर का है। Hyundai Kona की रेंज को लेकर कंपनी का दावा है कि यह कार एक बार में फुल चार्ज होने के बाद 452 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देती है। इसकी स्टार्टिंग प्राइस 23.77 लाख से स्टार्ट होकर 23.99 लाख तक जाती है, जो इसकी टॉप मॉडल की प्राइस है। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको यूज़फुल लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you.